आइए आज हम सभी जानते हैं महुआ का परिचय, गुण तथा इसके ayurvedic उपयोगों के बारे में। महुआ भारत के कई प्रांतों में पाया जाता है। महुआ का वृक्ष काफ़ी लंबा चौड़ा होता है, गुजरात में बहुत ज़्यादा होता है। इसके पत्ते बादाम के पत्तों की तरह होते हैं। पत्तों के मोटे और चौड़े होने के कारण इनकी पत्तल बनाई जाती है। महुआ की लकड़ी बहुत ही मजबूत होती है, इस कारण इसका प्रयोग इमारत बनाने और फर्नीचर बनाने में किया जाता है। इसके फल सफ़ेद होते हैं। इनका आकार बादाम से थोड़ा सा छोटा होता है। कई जगह इसके फूलों और फलों को खाने के काम में लाया जाता है। इसके फूलों और फलों में एक मादक खुशबू होती है और इसका फल भी बहुत ज़्यादा मीठा होता है। महुआ के फल से कई प्रकार के मादक द्रव्य बनाए जाते हैं और इन द्रव्यों का और इन द्रव्यों का काफ़ी सस्ते में मिलना गरीबों के लिए एक वरदान के समान है। वे अपनी दिन भर की थकान को मिटाने के लिए इनका प्रयोग करते हैं, अपने दुख दर्द को भूल जाते हैं। मगर ऐसा करना स्वास्थ्य के लिए बहुत हानिकारक होता है, क्योंकि कोई भी मादक द्रव्य अपनी तरफ से कभी भी ऊर्जा प्रदान नहीं करता है। उसका निर्माण एक ऐसे रूप में किया जाता है जो हमारे दिमाग के तंतुओं को स्थूल करके हमारे शरीर में हुई संचित ऊर्जा को एक बार में ही निकाल देते हैं। मस्तिष्क पहले ही सो चुका होता है, इसीलिए हमें लगता है कि मादक द्रव्य के सेवन से हमें शक्ति मिलती है। यही कारण है कि तब नशा उतरने के बाद काफ़ी थकान महसूस होती है। महुआ के औषधीय गुण। महुए के फूल मधुर, शीतल, भारी, बल, वीर्य, वात, पित्त, पित्तनाशक होते हैं। इसके फल भी मधुर, शीतल, पुष्टिकारक, वात, पित्त, क्षय नाशक होते हैं। महुआ के ayurvedic उपयोग। गठिया होने पर महुए के फूल को बकरी के दूध में पकाकर खाने से बहुत लाभ होता है। धातु पुष्टता के लिए महुए की छाल को गाय के घी और शक्कर के साथ मिलाकर दिन में तीन बार पीने से धातु पुष्ट होती है। सांप के काटने पर महुए के बीज को पीसकर काटे हुए स्थान पर लगाने और आंखों के दोनों कोरों पर लगाने से जहर का असर कम हो जाता है। महुआ वातनाशक है। महुआ वातनाशक और पौष्टिक तत्वों वाला होता है।
सूजन कम होती है। यदि जोड़ों पर इसका लेप किया जाए तो सूजन कम होती है और दर्द खत्म होता है। पेट की बीमारियों से मुक्ति, इससे पेट की बीमारियों से मुक्ति मिलती है। ग्रामीण क्षेत्रों में महुआ जैसे बहुउपयोगी वृक्षों की संख्या घटती जा रही है, जहां इसकी लकड़ी को मजबूत एवं चिरस्थायी मानकर दरवाजे, खिड़की में उपयोग होता है, वहीं इस समय टपकने वाली पीला फूल कई औषधीय गुण समेटे है। इसके फल को मुइया कहते हैं, जिसका बीज सुखाकर उसमें से तेल निकाला जाता है, जिसका उपयोग खाने में लाभदायक होता है। उपयोग करने वालों का कहना है कि महुआ का फूल एक कारगर औषधि है। इसका सेवन करने से साइटिका जैसे भयंकर रोग से पूर्ण रूप से छुटकारा मिल जाता है। तो देखा दोस्तों आप सभी ने कि महुआ हमारे लिए किस प्रकार से और कितना लाभकारी साबित हो सकता है। इसी प्रकार से हम अपने अगले अंक में आप सभी से जुड़ेंगे कुछ एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारियों को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।